कोरोना के बढ़ते हुए मामले को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग अब अलर्ट मोड में है। सूबे के सबसे बड़े अस्पताल पीएमसीएच में सारी तैयारी पूरी कर ली गई है। 36 बेड का कोविड वार्ड बनाया गया है, जिसमें आईसीयू से लेकर वेंटिलेटर तक की सुविधाएं दी गई हैं। अस्पताल में 5000 मरीजों के लिए ऑक्सीजन की व्यवस्था की गई है। किसी भी तरीके से लोगों को ऑक्सीजन की कमी यहां नहीं होने दी जाएगी।
कोरोना एक बार फिर से दस्तक दे रही है नए वेरिएंट्स के साथ। पूरी दुनिया इस बार दहशत में है। जिस तरीके से विदेशों में, खास करके चाइना में जो मामला आया है, उसके बाद स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड पे है। केंद्र सरकार की तरफ से भी गाइडलाइन जारी किए गए हैं और बिहार सरकार की तरफ से भी गाइडलाइन जारी किए हैं ताकि कोरोना के जो नए वेरिएंट से लोगों को कोई किसी तरीके से परेशानी ना हो। स्वास्थ्य विभाग की कैसी तैयारी है, अभी हम पटना के पीएमसी जो सूबे का सबसे बड़ा अस्पताल है उसमें है। यहाँ पर कोरोना को लेकर के कैसी तैयारी की गई है वो आप देख सकते हैं कि ये स्पेशल वार्ड बनाया गया है जिसमें पूरा आईसीयू और तमाम जो जितनी भी मशीनें हैं वो लगाई गई हैं, वेंटिलेटर लगाए गए हैं ताकि कोरोना के यदि पेशेंट आते हैं तो उनको किसी तरीके से परेशानी ना हो। हमारे साथ मौजूद हैं पीएमसीएच के जो अधीक्षक हैं आईएस ठाकुर, उनसे हम बात करते हैं। सर, कैसी तैयारी है, क्योंकि कोरोना का जिस तरीके से मामला सामने आया है, कल 11 पेशेंट बिहार में मिले हैं, तो उसको लेकर के स्वास्थ्य विभाग की तरफ से भी अलर्ट जारी किया गया है, तो पीएमसीएच में कैसी तैयारी है?
और पीएमसीएच में एक्चुअली हम लोग दो तीन कोरोना का जो फेज़ था हम लोग ऑलरेडी कर चुके हैं, इसलिए कोई चिंता की बात नहीं है। अभी हम तत्काल जो है सो 36 बेड का आ, बनाए हुए हैं वार्ड, जिसमें कि 25 बेड का आईसीयू है, जिसमें कि वेंटिलेटर, मॉनिटर सब चीज़ उपलब्ध है। 11 नॉन आईसीयू बेड है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और उसमें हम लोग आ, सभी व्यवस्था हम लोग किए हुए हैं। जहाँ तक डॉक्टर का सवाल है, डॉक्टर का भी रोस्टर, रोस्टर लग रहा है और जो सिस्टर है उनका वार्ड बॉय सबका कर दिया है। जहाँ तक दवा वगैरह का सवाल है तो जितना भी दवा इसमें चाहिए, चूँकि हम लोग को पूर्व से अनुभव है कि क्या दवा लगता है नहीं लगता है, एसओपी भी है, तो उसके हिसाब से दवा वगैरह भी सब इंतजाम हम लोग कर लिया है कि 36 मरीज के लिए 15 दिन का दवा हमने ये कर लिया है।
और पिछली बार देखा गया था कि जो तीसरी लहर आई थी और दूसरी लहर में मौत बहुत ज़्यादा हुई थी, ऑक्सीजन को लेकर के बहुत ज़्यादा परेशानी लोगों को सामना करना पड़ा था। इस बार पीएमसीएच में क्या-क्या व्यवस्था की गई है?
एक्चुअली है कि लास्ट टाइम में भी पीएमसीएच में ऑक्सीजन की कमी नहीं हुई थी, हमने नहीं होने दिया था। और जबकि उस समय 20 केएल का हमको लिक्विड ऑक्सीजन प्लांट या पीएसए प्लांट नहीं था, तब हम लोग बाहर से मंगाते थे, कोई दिक्कत नहीं था। इस बार भी ट्वेंटी के एल का दो बड़ा बड़ा टैंक हमको लगा हुआ है, तो 5000 मरीज भी अगर आता है, हम हॉस्पिटल या कोविड के जो भी मरीज हैं उन लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं होने देंगे।